जैभीम नमोभुद है मैं जनतन मंतर पे हूँ और आज हमारे साथ है प्रोफेसर कौशल पवार जी मैं एक सवाल पूछना चाहरा हूँ कि जातीवादी जो चल रही है और जातीवादी सरकार में वी जो वर्तमान सरकार है उसमें भी बहुत चरम सीमा पे चल और जो अंटचेबल वाली बात है क्या वो आज भी है क्या देखिए भारत की यह सचाई है कि भारत एक जाती प्रधान देश है और मुझे नहीं लगता कि जाती ववस्ता इतनी जल्दी खतम हो जाएगी रही बात जो आपने बोली अस्प्रिश्यता की तो अस्प्रिश्यता ह है ना हमारे अंदर बिल्कुल है आप लेयर्स को उठाके देख लीजिए अपर कास्ट और लोवर कास्ट और एक और पाधान पर आगे बढ़के मैं आपको कहूंगी कि वीदिन लोवर कास्ट भी जाती ववस्ता कायम रखती है आप आपको जानकर हारानी होगी कि जिस तरी कोने आप देख रहे होंगे अधार पर जो चल रहा है जो विरोध में आज मार्च हुआ हमने इसमें एक ग्रूप पनाया हुआ है मिरे पास फैक्ट है फैक्ट के अधार पर मैं जवाब देना चाहती हूँ एक इतने सीनियर दलित आदमी है उनको मैंने उस ग्रूप में जो यह उसकी वर्डिंग थी आप चाहें तो मेरे इसमें स्क्रीन सोटा ले सकते हैं उसका पहला उसने जो मैसेज डाला मेरे ग्रूप में अटैकिंग क्योंकि मेरे ग्रूप था तो अटैकिंग सीधा एक दम यह का कि हमें आपके समाज पर शरम आती है मुझे बढ़ा हरानी कि हम यहां सिर्फ 13 पॉंट रोश्टर की बात करें उसके अगेज्ट में हम बात करें दूसरा होता था उसका बैसेज कि आई सेम होनी हो तीसरा बैसेज किसी ने फिर्टरण यह कहा कि आप ऐसे कैसे बोल रहे हैं आप मैडम तो काम करती है करा क्या किया आज तक आपने अप बहुता है किस सब्सक्राइब हुएं तो सबको पता है कि मैं किस कम्मूनिटी से हूँ तो सीदा सा एकदम आटैकिंग था और वो भी कोई अपरकाश्ट नहीं था मैं आपको अस्प्रिश्यता वाला जो आपने सवाल पूछा अप्रकाष्ट नहीं था हो हमारा ये अपने दलित था उसका ये सीधा मेरे उपर अटैक था कि अब बताएं इससे क्या समझ नहीं आता हमें इसका मतलब ये चाहते हैं कि अगर लीडर्शिप भी हो तो उन दलितों की हो जो सक्षम उन दलितों के नहीं हो जो बिल्कुल आपके नीचे के पायदान पर है पर एक सवाल है लेकिन आज मुझे लगता है हमारे लिए जो इंट्रेस्ट को अटाके बहुत सारी चीज़े हम जीते होते हैं उन्स सब को अटाके आज हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं वो यह है 13 पॉइंट रोस्ट के खिला इसलिए मेरा तमाम बैने फेस्बुक के मादम से भी अफिल की थी और आपके चैनल के मादम से भी ये जो र बाबा सहाब ने जो कॉंस्टूरीशन बनाया था उसमें भी जातीवाद हटाने के लिए और समानता लाने के लिए बात की थी तो पहुझन समाज है वो समानता के तोर पर आ रहा है या नहीं आरा अभी भी ने देखें बहुत बढ़त सवाल है बहुत सारे लोगों की अभी कि कोशिश की जारी है बहुजन समाज में आते हैं नहीं मैं बिलकुल एक दम आपको मुझे साफगोई से बात करने की आदत है और आपके दर्शकों को मुझे पता है बहुत खराब लगेगा अगर मैं इस सवाल का जवाब दे रही हो तो लेकिन आप बरहाल आपने सवाल पू अब लेटेस्ट परसों का ही उधान बता दिया ना आपको बात ओर यह 13.5 की वो मेरे को मेरी योकाद दिखा रहे हैं कौन हमारे अपने ही दली तैसी लोग आप कैसे बांद सकते हैं यह पर वो जो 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 चन्न लोग जो है जो आप लोगों को इस तरीके से बोल रहे हैं व हम आपने ही अंदलों में देख लो कहीं ना कहीं अदूरा है इसको इसके उपर में तो काम करने के जरूरत है मैं एक सवाल और करना चाहूंगा एक सीरियल आया था सत्य में जैते और फिलिमिश्टार आमीर खान ने आपका इंटर्विवी लिया था और अंटचिबल की भी वन्हें बात की सी जो आंटचिबल आपने उस टैम पे बयान किया था वह अंटचिबल आज भी है क्या बिलकुल है आप देखिए ना सोचल मीडिया में तमाब जो लोग डाल रहे हैं बार-बार की अंटचिबलेटी तो आप के तरफ के तरफ के तरफ चले जाई ये साउथ की तरफ जलेज़े आज भी दलितों को अपना चपल पहने के जाने का दिकारनी हाथ में उठाके चलने के चलते हैं वो लोग कई सिर्पर उठाके चलती है महिला है आप देखे हमारे पास लगातार यह आता रहता है बहुत सारा अविदेंस कि आप जहां साफ साफ लिखा यह थोड़ी बात्रा में है आज भी भारत का बहुत सारा हिंसा ग्रामिन समाज में रहता है जहां आज भी दलितों को अश्परिश्यों को पंचे जन्य को जिसको आप ऐसी भी नहीं मानते जिसको एकदम आपने आउट ओफ क्लास टाइप बिएव किया हुआ है वो जब वह बिएव करते हैं उनके साथ उनका वार वैसे ही होता है जैसा हम लोगों दूसरों के जाथ करते हैं मैं एक एहम सवाल और पूछना जाता हूँ कि अंतिम सवाल नहीं इसके बाद पूछूँगा प्रोफेसर कौशल पवार समाज को जागरुक करने के लिए क्या कदम उठा रही है मैंने एक यूटूब चैनल खोला हूँ है स्वेचकार समाज की आवाज मैंने अपना नाम लगाया हूँ है इसमें साती साथ डॉक्टर कोशल पवार उसका मेरा मकसद सिर्फ वितना ही है कि जितने भी हमारे सफाई करमचारी है वो देखे कि बाबसा भीमरावंबिडकर का संदेश क्या था जाड़ु को छोड़के कलम उठाए आज क्योंकि मेरे हाथ में कलम है इसलिए मैं जपान अभी अप्रेल में जा रही हूँ कैनिडा जा चुकी हूँ पाकिसान जा चुकी हूँ लंडन जा चुकी हूँ फ्रांस जा चुकी हूँ अमेरिका कई बार जा चुकी हूँ कि आप ज़ाडु को छोडब के आगे तक की राजनिति करिए तो लाग दो लाग अग तीन लाग ऊच्री को पाने के कि यह भूस्त देने के लिए बे तयार मैं किया इस जीज से को भी हटाना सब्सकाद में चाहिए और अच्छा सुच चीज हमें लेनी चाहिए देखे बहुत गहरा सवाल आपने पूछा यह बहुत महत्तपुन है आज भी इतना ही रेलिवेंस है प्रोब्लम क्या है कि हम ये तो कह रहे हैं आप जाड़ू मत उठाओ जाड़ू के नोकरी मत करिए मैला मत उठाओ उसमें मत उ हाथ में जो महिलाएं जो काम करती है जो इडेंटिफाइड है पुर्ष जो काम करते है वो इडेंटिफाइड है अगर वो दूसरा काम करेंगे तो उसको काम मिलता ही नहीं बहुत सारे गाओं ऐसे हैं पर एजुकेशन लेंगे तो शायद कुछ और काम होगा बिलकुल होग ना जिनके पास कोई डिग्री ही नहीं है तो उनको यह लगता होता है कि जाड़ू की नोक्री सही कम से कम नोक्री तो मिलेगी ना पेट का सवाल है अधरवाइस कोई भी गटर मैं मरना नहीं चाहाता है लेकिन जब बच्चों का पालने की बात आती है तो लेकिन इसके आप लोग जब साथ दिन नवरात्रे का वरत में भूके रह सकते हैं तो आप इसमें क्यों नहीं रह सकते हैं वरत की तरह ले लीजिए जब आपका पास रोटिया है तो खाये मत उतर ये गटर में मत काम करिये लेकिन फिर भी विकल्प हमारे पास नहीं है मैं ये अपनी हम लोग उनको भी कल्प नहीं दे पाए एक आखरी सवाल डक्टर बियार अंबेटकर जी ने सिक्षिक बनने और बनाने की भी बात की थी हमारा बालमी की समाज जो वो सिक्षिक सिक्षा की ओर बहुत कम जा रहा है क्या बाबा साब को आज वो मान रहा है ने देखे इसमें बड़ा पिजदा सवाल है बिसिकली क्या है ना कि हम इसलिए हम लोग बार बार अरियाना में और कई जगे पर पंजाब में भी है वी दिन एसी रिजर्वेशन की मांग करते हैं एसी का ए और बी केटेग्राइज करके ताकि वो लोग जो पड़ लिखे चुके हैं उनको भी ऊज़े आ गयाने का पुसवर दिया जाएं मैं इसका बिल्कुल समर्थ करती हूँ कि विधन रिजर्वेशन हमें रिजर्वेशन लागू करनी चाहें ज़ए जाड़ों को छोड़ के कलम उटाए का द रिखा गया है इतियासे लिखा जाएगा इतियास लिखा जाएगा इत कलम से ही इतियास लिखे गए हैं जाडू से कभी भी इतियास नहीं लिखा गया और इस मोधी सरकार को इस कलम से ही और इस जाडू से ही हटाना पड़ेगा जब इस देश का उधार होगा